Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस वीडियो के दौरान हम एंटेमोलॉजी सब्जेक्ट के course title management of beneficial insects में नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है insects order bearing predators use in pest control. यानी कि इस वीडियो के दौरान सबसे पहले हम जानेंगे कि ये Predators होते क्या हैं और उसके बाद हम ऐसे insect orders के बारे में बात करेंगे जिनके अंदर मेनली Predators आते हैं। ओके, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो से जो पहले का वीडियो था उसके अंदर हमने insects order bearing parasitoids के बारे में बात करी थी, यानी कि इसी तरह से एक मिलता जुलता टॉपिक जिसके अंदर हमने पैरासिटॉइड के बारे में बात करी थी। अब parasitoids एंड Predators दोनों ही आप जानते हैं कि बायोलॉजिकल कंट्रोल के अंदर यूजफुल हैं, यानी कि इस वीडियो के दौरान हम parasitoids की जगह Predators के बारे में बात करेंगे जो कि यूजफुल है biological control के पर्पज से, है ना। तभी यहाँ लिखा है यूज्ड इन पेस्ट कंट्रोल। अगर इस वीडियो से पहले का वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये Predators होते क्या हैं। तो देखिए, a free living organism throughout its life, मतलब ऐसा ऑर्गेनिज्म जो कि फ्री लिविंग है। अब फ्री लिविंग है इसका मतलब कि हम जिसे कह रहे हैं कि किसी और ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट नहीं है खाना ढूँढने के लिए। डिपेंडेंट इन द सेंस एक होता है सिम्बायोसिस, आप जानते होंगे कि कोई दो ऑर्गेनिज्म साथ मिलकर एक दूसरे को फ़ायदा पहुंचाते हैं तो वो एक दूसरे पे डिपेंडेंट हो जाते हैं जिससे कि उनको कोई फूड अवेलेबल हो पाए। लेकिन फ्री लिविंग जैसे कि हम इंसान कहें या और भी जो भी एनिमल्स हैं जो फ्री लिविंग है खुद अपना खाना ढूंढ सकते हैं, तो उस तरह से ये फ्री लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं थ्रू आउट इट्स लाइफ और किल्स एंड प्रे, जो कि अपने शिकार को पकड़ते हैं और खाते हैं, है ना, किल उसे मारते हैं और उसे पकड़ते हैं ना। तो Predators वास्तव में हिंदी में जिन्हें हम कह सकते हैं शिकारी, और जो प्रे है वो एक तरह से शिकार है उनका, है ना। तो is usually larger than its prey, ये अपने शिकार से ऑफकोर्स लार्जर होते हैं and requires more than one prey to complete its life cycle. और अपनी ज़िंदगी में सिर्फ ऐसा नहीं है एक ही प्रे को ख़त्म, एक ही शिकार को खा लिया तो पूरी लाइफ से काम चल जाएगा, नहीं, मतलब ये अपने लाइफ साइकिल में एक से ज़्यादा प्रे को किल करते हैं, उनका शिकार करते हैं और खाते हैं उसे। तो कहने का मतलब ये हुआ, इस तरह से हम देखते हैं ये Predators होते हैं। Parasite, Predators और पैरासिटॉइड, ये तीन टर्म्स होती हैं। अगर आपको इनमें कंफ्यूजन है तो इस कोर्स टाइटल यानी कि management of beneficial insects का जो सबसे पहला वीडियो है उसके अंदर हमने इन तीनों के अंदर डिफरेंस जाना है, इनके अंदर क्या मेन डिफरेंस होता है। तो अगर आप चाहें तो उसका उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है।
अब हम बात करें ऐसे PREDATORS जो कि इंसेक्ट हैं, और इंसेक्ट में भी हम देख रहे हैं insect order, तो हम देख रहे हैं सेवन ORDERS हैं ऐसे। कौन कौन से सेवन ORDERS हैं, तो हम देख रहे हैं Hemiptera, Coleoptera, Hymenoptera, Dictyoptera, Neuroptera और डिप्टेरा और साथ में ओडोनाटा। यानी कि ऐसे सात ORDERS हैं जिनके अंदर हम देख रहे हैं पर्टिकुलर जो इंसेक्ट्स आ रहे हैं वो PREDATORS हैं दूसरे इंसेक्ट के ऊपर, मतलब उसको शिकार करके खा जाते हैं। तो हमारे लिए तो ये बढ़िया हो गए ना, क्योंकि हमारे लिए बेनिफिशियल हो गए, क्योंकि हमारा जो कोई इंसेक्ट पेस्ट का काम कर रहा है, हमारे क्रॉप को डैमेज कर रहा है, उनको ये ख़त्म कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ इन सात ORDERS के अंदर जो मैंने यहाँ सर्कल्स में लिख रखे हैं वो क्या है, तो हम देख रहे हैं Hemiptera के अंदर पांच फैमिलीज़ हैं, उसके अंदर अलग अलग हम देख रहे हैं कि पर्टिकुलर मेंबर्स होंगे। तो पांच फैमिलीज़ हैं यहाँ, Coleoptera में चार फैमिली है, Hymenoptera में तीन है, डेक्टायोप्टेरा के अंदर एक है, न्यूरोप्टेरा में दो है, डिप्टेरा में दो है और ओडोनाटा के अंदर भी दो सब ORDERS हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इस वीडियो के अंदर हम इन सारी चीज़ों को एक साथ एक्सप्लेन नहीं कर सकते या एक साथ नहीं समझेंगे। ये वीडियो एक तरह से पार्ट वन है जिसके अंदर हम इन तीन ORDERS के बारे में बात करेंगे, यानी कि हम Hemiptera, Coleoptera और Hymenoptera के बारे में बात करेंगे, जिनके अंदर Hemiptera की पांच फैमिलीज़, Coleoptera के अंदर चार फैमिलीज़ और Hymenoptera की तीन फैमिलीज़, इनके बारे में इस वीडियो के दौरान बात करेंगे। फॉर श्योर इस वीडियो का जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसके अंदर हम इन चार ORDERS के बारे में भी बात करने वाले हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड्स के अंदर वन बाय वन करके हम इन तीनों ORDERS की वेरियस टाइप ऑफ फैमिलीज जो हैं उन्हें एक एक करके डिटेल्स में जानने वाले हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, इस वीडियो के दौरान हम तीन मेन insect order के बारे में बात करेंगे, जो कि है Hemiptera, Coleoptera और Hymenoptera. Hemiptera के अंदर General कैरेक्टरिस्टिक्स आप जानते होंगे कि इन्हें ट्रू बग्स कहा जाता है। Hemiptera के अंदर इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है। इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस यानी लाइफ में तीन मेन स्टेजेस होती हैं जिसके अंदर हम देखते हैं एग, निम्फ एंड एडल्ट्स। वहीं हम देखें अगर कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस तो वहाँ एग, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट्स, मतलब चार स्टेजेस होती हैं वहाँ। तो कहने का मतलब हेमिप्टेरन्स के अंदर इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, ट्रू बग्स होते हैं ये, और इनके अंदर जो माउथ ऑर्गन है वो याद रखने वाली बात है क्या, जो पियर्सिंग एंड सकिंग टाइप्स होते हैं, मतलब छेद करके चूसते हैं, है ना, सेल सैप को सक करते हैं ये, अगर सेल के अंदर जो कोशिका द्रव होता है उसको सक करते हैं ये। तो कहने का मतलब ये हुआ कि हेमिप्टेरन्स इस तरह से इनके कुछ General कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जिनमें पांच फैमिलीज जिनके बारे में हम अच्छे से पढ़ेंगे आने वाली स्लाइड्स में, तो वो हैं रेडुविडी, पेंटेटोमाइडी, बेलेस्ट्रो बेलेस्टोमेटिडी, मिरिडी और हम देखेंगे वेलेडी।
यानी कि इन पांच मेन फैमिलीज के बारे में अच्छे से बात करेंगे हम। नेक्स्ट Order जिसके बारे में बात करेंगे वो है Coleoptera. Coleoptera लार्जेस्ट ग्रुप है इंसेक्टा क्लास का। आप जानते होंगे इस चीज़ को कि Coleoptera जो है लार्जेस्ट ग्रुप, लार्जेस्ट Order है इंसेक्टा क्लास का। तो उसके अंदर हम चार फैमिलीज़ के बारे में बात करेंगे। अच्छा, General कैरेक्टरिस्टिक्स Coleoptera की क्या होती हैं, तो हम देखते हैं यहाँ कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है, च्यूइंग टाइप के माउथ ऑर्गन्स होते हैं इनके अंदर। इनके अंदर हम देखते हैं बीटल्स या हम देख कह रहे हैं वीवल्स वगैरह जो होते हैं वो Coleoptera में रखे जाती हैं। और साथ में हम देखते हैं इनके जो पंख होते हैं, इसके आगे वाले फोर विंग्स जो होते हैं वो इलाइट्रा में डेवलप्ड होते हैं। इलाइट्रा आप जानते होंगे जो कि एक तरह से कवरिंग है खाली पीछे वाले विंग्स की कवरेज होती है जो उड़ने में काम नहीं आते। तो इलाइट्रा वाली कंडीशन जो है Coleoptera का अच्छा फीचर है। तो इस तरह से कुछ General कैरेक्टरिस्टिक्स आपको पता होनी चाहिए इसकी। तो Coleoptera में चार फैमिलीज कौन कौन सी पढ़ेंगे हम, तो देखेंगे कोकिनेलिडी, कैराबिडी, सिसिंडेलिडी, स्टेफाइलिनेडी। स्टेफाइलिनेडी। तो कहने का मतलब इन चार फैमिलीज के बारे में भी आगे स्लाइड्स के अंदर हम अच्छे से पढ़ेंगे। और एक Order जिसको हम कह रहे हैं Hymenoptera, है ना, जिसका, जिसके अंदर मेनली वेस्प, बी और एंट आती हैं। तो उन वेस्प के अंदर वेस्पिडी, है ना, और स्पेसिडी और साथ में फॉर्मिसिडी, इस तरह से तीन मेन फैमिलीज जिनके अंदर Predators हैं उसके बारे में भी हम आने वाली स्लाइड्स के अंदर अच्छे से बात करेंगे। साथ में मैं आपको बताना चाहूँगा कि Hymenoptera से याद आया मुझे हनी बीज, हनी बीज से याद आया एपीकल्चर। तो एपीकल्चर के ऊपर मैं हर टॉपिक एपीकल्चर से जो रिलेटेड है उसके ऊपर एक प्लेलिस्ट बना चुका हूँ। अगर एपीकल्चर से रिलेटेड आप वीडियोस देखना चाहें तो उसके लिंक, उस प्लेलिस्ट का लिंक भी ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो चलिए Hemiptera की सबसे पहली फैमिली के बारे में बात करते हैं जो कि है रेडुविडी। अब इस रेडुविडी फैमिली के जो बग्स हैं उन्हें हम assassin bugs कहते हैं। assassin bugs, असासिन वैसे हिंदी में मतलब होता है हत्यारा, तो मतलब आप समझ चुके हैं कि हम Predators की बात कर रहे हैं जो कि किसी को किल करके प्रे करेगा, है ना। तो कहने का मतलब इस तरह से इन्हें हम assassin bugs कहते हैं। दूसरा कॉमन नेम अगर हम देखें तो इसे कोन नोज बग भी कहते हैं, क्योंकि इसके आगे के जो स्नाउट या कह सकते हैं प्रोबोसिस जो है वो जो हम कहेंगे शॉर्ट होती है और थ्री सेगमेंटेड होती है, मतलब, अ, नोज जैसी लाइक स्ट्रक्चर होगा इसका। तो कहने का मतलब कोन शेप के अंदर कोन नोज बग भी कहते हैं इसे, और साथ में इसे kissing bugs भी कहते हैं। तो कहने का मतलब आप इसे याद रखेंगे kissing bugs, cone nose bugs और assassin bugs किसने कहा गया है, तो हम देख रहे हैं उन्हें रेडुविडी फैमिली के बग्स को कहा गया है। ओके, और इंपॉर्टेंट देखें हम, ये तो आपने जान लिया द बीक और प्रोबोसिस, आगे का जो पार्ट है माउथ के, तो उसे हम देखेंगे is short and three segmented, short होता है और थ्री सेगमेंटेड होता है। Both nymph and adults are predaceous, इसके निम्फ भी, और अच्छा मैंने आपको बताया Hemiptera के अंदर इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, तो यहाँ एग, निम्फ और सीधा अडल्ट ही होते हैं।
तो ये अडल्ट्स और निम्फ दोनों ही क्या हैं, प्रीडेशियस हैं। और हम देखे हैं ब्लड सकिंग है, किन का ब्लड सकेंगे, अब सक करेंगे तो हम देख रहे हैं अपने प्रे का, तो प्रे के लिए हम देख रहे हैं ये, अ, ब्लड सकिंग होते हैं। इसका एग्जाम्पल जो है वो है हार्पेक्टर कॉस्टेलिस। हार्पेक्टर कॉस्टेलिस जो है किसके ऊपर, तो हम देख रहे हैं red cotton bug, Diastacus cingulatus. ये जो रेड कॉटन बग होता है जिसके बारे में हमने पेस्ट ऑफ कॉटन के अंदर वाले वीडियो के अंदर बात करी थी, जो स्टेन्ड पेस्ट है, मतलब कहीं ना कहीं अपने दाग छोड़ जाता है कॉटन की इंडस्ट्री में, कॉटन को ख़राब करता है। तो कहने का मतलब उस रेड कॉटन बग के ऊपर प्रीडेशन कर सकता है कौन, तो हम देखते हैं हार्पेक्टर कॉस्टेलिस। तो इस तरह से हमने एग्जाम्पल के साथ कुछ कैरेक्टर्स के साथ जाना कैसे रेडुइडी फैमिली की के बारे में। अब नेक्स्ट हम जानेंगे पेंटेटोमाइडी फैमिली के बारे में। पेंटेडोमाइडी फैमिली के जो बग्स हैं इन्हें कॉमन नेम के रूप में स्टिंक बग कहा जाता है। स्टिंक बग, स्टिंक मतलब एक तरह से बदबू, तो इन बग्स से बदबू आती है, आती है लेकिन हमेशा नहीं। जब प्रेडेटर्स इनके आसपास होते हैं, जब इन्हें खतरा महसूस होता है, उस कंडीशन में ये बग्स जो हैं ऐसे केमिकल सिक्रीट करते हैं जिनसे स्टिंक यानी बदबू क्रिएट होती है, तो इसे हम स्टिंक बग कहते हैं। और साथ में इन्हें शील्ड बग्स भी कहा जाता है। शील्ड बग्स इसलिए क्योंकि इसकी शेप, आकृति जो है वो शील्ड जैसी होती है। क्लियर है ये बात। तो पेंटेडोमाइडी के कॉमन नेम हो गई स्टिंक बग और शील्ड बग। और कैरेक्टरिस्टिक्स जो याद रखे जा सकते हैं वो है फाइव सेगमेंटेड एंटीनी, इनके एंटीना अगर हैं तो वो फाइव सेगमेंटेड होते हैं। और प्रीडेशियस ऑन लेपिडोप्टेरा, लेपिडोप्टेरा के ऊपर प्रीडेशियस होते हैं। एग्जाम्पल लें अगर हम तो देखें हम इयोकैंथिकोना फर्सेलाटा। अब ये इयोकैंथिकोना फर्सेलाटा जो है किसके ऊपर प्रीडेटर, प्रीडेटर है, तो हम देख रहे हैं red hairy caterpillar, Amsacta mori, Amsacta albistriga. ऐसे करके हमने कुछ इंसेक्ट्स के बारे में pest of crops and stored grain वाला जो कोर्स टाइटल है उसके अंदर पढ़ा है। तो कहने का मतलब रेड हेरी कैटरपिलर के ऊपर ये प्रेडेटर हैं और साथ में ग्राम पॉड बोरर जिसे हम कह रहे हैं हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा, तो उसके ऊपर कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं ये प्रेडेशन कर सकता है। तो इस तरह से हमने दो फैमिलीज जानी Hemiptera की जो कि हैं रेडुविडी और पेंटेडोमाइडी। आप चाहें तो उसे नोट कर सकते हैं। तो चलिए Hemiptera की तीसरी फैमिली के बारे में बात करते हैं जो कि है मिरिडी। अभी जो मिरिडी फैमिली है इसका कॉमन नेम है कैप्सिड बग्स, मिरिड बग और साथ में लीफ बग। अब कैप्सिड वैसे तो आप जानते हैं कि वायरस के अंदर जो कवरिंग है उसकी कहीं ना कहीं वो कैप्सिड की होती है, लेकिन उस कैप्सिड का इस कैप्सिड से कोई रिलेशन नहीं है। यहाँ कैप्सिड का मतलब एक तरह से लीफ के रेफरेंस में कहा गया है कि लीफ के ऊपर ये जो है बग्स रहते हैं या वहाँ पे अपनी फीडिंग करते हैं, तो इसे लीफ बग भी कहा जाता है या प्लांट बग भी कहा जाता है। किसकी फैमिली के मेंबर्स को, तो हम देख रहे हैं मिरिडी को। अब अगर इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हम देखें तो वो है एलोंगेटेड सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स हैं ये, बॉडी थोड़ी सी लंबी एलोंगेटेड होगी और हम देख रहे हैं सॉफ्ट बॉडीड हैं ये एनिमल्स, बॉडी सॉफ्ट है इनकी। और हम देख रहे हैं फोर सेगमेंटेड एंटीनीज होते हैं यहाँ पे, एंटीना के अंदर चार सेगमेंट होते हैं।
Cuneus is present on four wings. Cuneus क्या होता है अब? तो क्यूनियस वैसे इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, अब मिरिडी फैमिली का कैरेक्टर है। अभी क्यूनियस क्या है, तो हम देख रहे हैं कि फोर विंग्स जो होते हैं इंसेक्ट के, उसके पीछे की साइड में हम देखेंगे ट्रायंगुलर सी स्ट्रक्चर या ट्रायंगुलर सा एक स्ट्रक्चर देखी जाती है, जिसे हम क्या कह देते हैं, क्यूनियस कह देते हैं। तो क्यूनियस किसका कैरेक्टर है, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप, मिरिडी फैमिली का कैरेक्टर है। ओके, एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ हम देखते हैं ग्रीन मिरिड बग, ठीक है, नाम में मिरिड बग आ रहा है। ग्रीन मिरिड बग जो है वो है, उसका साइंटिफिक नेम साइटोराइनस लिविडिपेनिस। अब ये जो ग्रीन मिरिड बग है किस किस पे अटैक कर सकता है, तो हम देख रहे हैं राइस के जो पेस्ट हैं, राइस के पेस्ट कौन से, तो हम देख रहे हैं green leaf hopper, brown plant hopper, साथ में वाइट बैग्ड प्लांट हॉपर। तो इस तरह से जो प्लांट हॉपर वाले राइस के इंसेक्ट पेस्ट हैं उनके ऊपर अपना अटैक दिखा सकता है कौन, तो हम देख रहे हैं ग्रीन मिरिड बग। तो इस तरह से हमने जाना मिरिडी फैमिली किस तरह से प्रीडेशियस है। ओके, तो चलिए Hemiptera की दो और फैमिलीज़ के बारे में फटाफट बात कर लेते हैं, उसके बाद Coleoptera और Hymenoptera के बारे में बात करेंगे। तो Hemiptera की दो फैमिलीज़ और कौन सी, तो हम देख रहे हैं वेलिडी और बेलेस्टोमेटिडी। अभी जो वेलिडी फैमिली है इसके बग्स को हम रिफिल बग्स भी कहते हैं। रिफिल बग्स वास्तव में एक तरह से वाटर के अंदर या पानी की जो लहर सी या हम कह रहे हैं धार वगैरह, मतलब कहने का मतलब ये एक तरह से इससे से रिलेट किया गया है कि पानी के अंदर पाए जाते हैं इस तरह के बग, पानी के ऊपर पाए जाते हैं इवन। कैसे, तो हम देख रहे हैं कि इन्हें रिफल बग्स कहते हैं क्योंकि यहाँ हम देख रहे हैं aquatic insects living on surface of water, पानी की सरफेस के ऊपर देखे जाते हैं ये, ठीक है। और हम देखें तो इसे ब्रॉड शोल्डर बग भी कहा जाता है। शोल्डर बग मतलब इसका शेप हम जब इसको देखते हैं तो इसे ब्रॉड शोल्डर के रूप में देखा जाता है, मतलब हेड के पीछे का जो पार्ट है थॉरेक्स वाला वो थोड़ा सा चौड़ा होता है इस तरह से कि ये इन्हें ब्रॉड शोल्डर शोल्डर बग्स भी कहा जाता है, ठीक है। और हम देखते हैं ये स्मॉल वाटर स्ट्राइडर्स भी इन्हें कहा जाता है। तो इस तरह से इसके कुछ कॉमन नेम है। अब ये aquatic insect living on the surface of water, ये बात समझ आ गई आपको। और इसका एग्जाम्पल हम देखें तो ये है माइक्रोवेलिया एट्रोलाइनेटा। कहने का मतलब ये हुआ, ये जो माइक्रोवेलिया एट्रोलाइनेटा जो है, ये जो पर्टिकुलर इंसेक्ट हैं ये green leaf hopper, brown plant hopper, white back plant hopper, यानी कि इस तरह से जो पर्टिकुलर हमने देखे थे राइस के पेस्ट, उनके ऊपर अटैक करता है। अब जैसा कि आपने जाना कि ये एक तरह का एक्वेटिक इंसेक्ट को, एक्वेटिक इंसेक्ट है ये खुद, तो यानी कि ये पानी के ऊपर रहता है, तो पानी वाली फसल हमारे पास कौन सी है, तो फिर हम देख रहे हैं पैडी, यानी कि राइस वाली जो क्रॉप है वहाँ हम देख रहे हैं अगर राइस के पेस्ट पानी में गिर जाते हैं कौन कौन? Green leaf hopper, brown plant hopper और वाइट बैक प्लांट हॉपर, अगर वो पानी में गिर जाते हैं तो उनको ये किल कर सकता है। कौन? माइक्रोवेलिया स्पीसीज। ठीक है, तो इस तरह से हमने वेलिडी फैमिली के बारे में जाना, जिन्हें रिफल बग्स कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट जो फैमिली है जो कि है बेलेस्टोमेटिडी। अब ये जो बेलेस्टोमेटिडी है ये इसका कोई पर्टिकुलर एग्रीकल्चर के पेस्ट के ऊपर तो प्रेडेशन तो नहीं देखा मैंने, इसका एग्जाम्पल तो नहीं देखा, बट प्रेडेटर है ये बाकी दूसरे हम देख रहे हैं एक्वेटिक इंसेक्ट्स के ऊपर। इसे कॉमन नेम के रूप में हम देखते हैं जायंट वाटर बग कहा जाता है। जायंट यानी कि बहुत बड़ा होता है साइज में ये बग। और हम देख रहे हैं feed on aquatic insects, aquatic insects को ये किल करता है। एलोंगेटेड एंड समवाट फ्लैटेंड, लंबा होता है, फ्लैट चपटा सा दिखाई देता है ये। और हम देख रहे हैं विथ रेप्टोरियल फोर लेग्स, इसके लेग्स आगे की इस तरह से मॉडिफाइड होते हैं कि इंसेक्ट्स को पकड़ के ये किल कर सकता है, प्रे कर सकता है। तो कहने का मतलब इसकी जायंट वाटर बग कोई ऐसे एग्रीकल्चर पेस्ट के ऊपर हाँ कह रहे हैं हम जो अटैक कर सकता हो, तो वो इन्फॉर्मेशन मेरे पास अवेलेबल नहीं है, क्योंकि मैंने जहाँ पढ़ा वहाँ मुझे अवेलेबल नहीं दिखा। तो कहने का मतलब ये हुआ बेलेस्टोमेटिडी प्रीडेशन दिखा सकती है दूसरे एक्वेटिक इंसेक्ट्स के ऊपर। ओके, तो इस तरह से हमने जाना हेमिप्टेरन के इंसेक्ट्स के बारे में। ओके, तो चलिए अब Coleoptera order के बारे में बात करते हैं। Coleoptera order के General कैरेक्टरिस्टिक्स तो अभी हमने थोड़ी देर पहले मतलब वीडियो के शुरू में जाने ही थे। अब इसकी कुछ फैमिलीज़ के बारे में डिस्कशन करते हैं। उसमें सबसे पहली जो फैमिली है वो है कोकिनेलिडी। अब कोकिनेलिडी फैमिली जो है इसके अंदर हम देखते हैं पर्टिकुलर जो बीटल्स हैं उन्हें हम कहते हैं लेडी बर्ड बीटल, है ना, इसका नाम आपने सुना भी होगा काफ़ी। तो ये लेडी बर्ड बीटल जो है वो काफ़ी सारे इंसेक्ट्स के ऊपर हम देखते हैं एक तरह से प्रीडेटर है। कैसे है तो उसके बारे में अगर हम पढ़ें तो हम देखते हैं beetles are small and even oval shaped, छोटे होते हैं, ओवल शेप्ड अंडाकार आकृति के रूप में होते हैं। ग्रब्स आर एलोंगेटेड, इनके ग्रब्स जो होते हैं वो लंबे एलोंगेटेड होते हैं, फ्लैटेंड होते हैं एंड कवर विथ ट्यूबरकल्स, और कवर्ड होते हैं किसके द्वारा, ट्यूबरकल्स या स्पाइंस, कांटे जैसे स्ट्रक्चर से थोड़े से कवर्ड होते हैं। और हम देखते हैं adults and grubs feed on aphid, इनके जो एडल्ट्स होते हैं और ग्रब्स जो होते हैं, है ना, ग्रब्स आप जानते होंगे कि बीटल्स के जो लार्वा होते हैं उनको हम ग्रब कहते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि लेडी बर्ड बीटल है तो बीटल के लार्वा को हम यहाँ ग्रब कह रहे हैं। तो adults and grub feed on aphid, Hemiptera के एफिड, है ना, कॉकिड्स, और हम साथ में mealy bugs, white flies and other soft bodied animals. तो कुल मिला के हेमिप्टेरन्स जो हम देख रहे हैं सेल सैप को सक करते हैं ना, जो सॉफ्ट बॉडीड एनिमल्स होते हैं उनको ये प्रीडेटर का, उन पर ये प्रीडेटर का काम कर सकती है लेडी बर्ड बीटल।
कॉकिनेलिडी फैमिली के जो मेंबर हैं, है ना। तो उसका एग्जाम्पल और अगर पर्टिकुलर देखें तो उसके अंदर हम देख सकते हैं रोडोलिया कार्डिनलिस। अच्छा, रोडोनिया कार्डिनलिस का नाम अब नोविस कार्डिनलिस भी कहा जाता है इसे। नोविस कार्डिनलिस जो है ये पर्टिकुलर कॉटनी कुशन स्केल, ये जो पर्टिकुलर इंसेक्ट है, वैसे तो अच्छा ये याद रखिएगा नोविस कार्डिनलिस जो है ये भी एक तरह के लेडी बर्ड बीटल ही है। ये पर्टिकुलर जो है किसके ऊपर प्रेडेशन कर सकती है, तो हम देखते हैं कॉटनी कुशन स्केल के ऊपर, ठीक है। तो इस तरह से हमने एक फैमिली जानी, सबसे पहली कोकिनेलिडी। सेकंड फैमिली जो कि Coleoptera के अंदर है उसके बारे में बात करें तो वो है सिसिनडेलिडी। सिसिनडेलिडी फैमिली के कॉमन नेम को इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, टाइगर बीटल। वहाँ कॉमन नेम क्या है, लेडी बर्ड बीटल, यहाँ tiger beetle. Tiger tiger beetle क्यों कह सकते हैं इसे, आप समझ सकते हैं कि ये अग्रेसिव और फास्ट रनिंग होते हैं, जैसे टाइगर होता है, टाइगर बहुत एग्रेसिव होते हैं और साथ में फास्ट रनिंग, बहुत तेज़ भागते हैं। तो ये बीटल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा फास्ट रन करते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर भी पर्टिकुलर एग्जाम्पल के बारे में बात करें तो हम देखते हैं रिवासिंडेला, रेवेनसिंडेला पर्टिकुलर हुडसोनी, है ना, रेवेनसिंडेला हुडसोनी ऐसे करके एक इंसेक्ट है जो सबसे फास्ट भागता है, मतलब सबसे तेज़ रनिंग करता है, नाइन किलोमीटर पर आवर, इस तरह से उसकी स्पीड देखी जाती है। मैंने ये डाटा विकीपीडिया से पढ़ा है तो उसके बारे में बता रहा हूँ मैं आपको। रिवासिंडेला हुडसोनी नाम से एक एग्जाम्पल है इस स्पीसीज के अंदर जो बहुत फास्ट भागता है। और वहीं अगर हम बात करें, both grub and beetles are predaceous. यहाँ ये जो टाइगर बीटल्स और इसके ग्रब हैं दोनों ही प्रेडेशियस हैं। Adult capture their prey with sickle shape mandibles. Mandibles जो हैं वो सिकल यानी हंसी आकार होते हैं और उससे पकड़ के ये अपने प्रे को किल कर देते हैं और उसे खा लेते हैं। और हम इसके एग्जाम्पल देखें तो हम देखते हैं Cicindela species, particular Cicindela species इसकी एग्जाम्पल है। तो इस तरह से हमने Coleoptera के अंदर दो फैमिलीज़ को जाना, कोकिनेलिडी और सिसिंडेलिडी। ओके, तो चलिए Coleoptera की दो और फैमिली के बारे में फटाफट से बात कर लेते हैं, जो कि है कैराबिडी और दूसरी हम देख, चौथी हम देख रहे हैं क्योंकि तीसरी हो गई कैराबिडी और चौथी फैमिली हम देख रहे हैं स्टेफाइलिनिडी, है ना। तो कैराबिडी फैमिली की जो कॉमन नेम है वो है ग्राउंड बीटल। अब ग्राउंड बीटल कहा जा रहा है तो उसका मतलब साफ है कि भाई ये जो बीटल्स होते हैं वो ग्राउंड के ऊपर या ग्राउंड के अंदर ज़्यादा देखे जाते हैं। कभी-कभी फूड के लिए कभी-कभी ये पत्तियों तक पहुंच जाते हैं प्लांट्स में, लेकिन ज़्यादातर ये हम देखते हैं ग्राउंड पे देखे जाते हैं, है ना। तो इसे ग्राउंड बीटल कह रहे हैं हम। तो यानी कि ये जो ग्राउंड के अंदर या ग्राउंड तक जो कोई एफिड्स वगैरह या हमको देखे जाएंगे, है ना, छोटे मोटे जो पेस्ट के रूप में हो सकते हैं, एग्रीकल्चर पेस्ट के रूप में देखे जा सकते हैं इंसेक्ट, तो उनके ऊपर प्रेडेशन कर सकते हैं।
तो इस तरह से हमने जाना ग्राउंड बीटल्स के बारे में। तो और इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देखें तो ये है डार्क एंड शाइनी होते हैं, साथ में फ्लैट एंड होते हैं, वही बीटल्स हैं तो फ्लैट एंड है। और हम देख रहे हैं they have long legs and strong mandibles, लंबे पाँव होते हैं, स्ट्रॉन्ग मैंडिबल्स होते हैं जिससे ये पकड़कर अपने प्रे को ख़त्म कर सकते हैं। और हम देख रहे हैं इसका एग्जाम्पल तो ओफियो ओफियोनिया इंडिका, ओफियोनिया इंडिका जो है पर्टिकुलर ग्राउंड बीटल है। ज़्यादा कोई पर्टिकुलर स्पेसिफिक एग्जांपल तो नहीं मिला इसका कि जो पर्टिकुलर एग्रीकल्चर पेस्ट को पकड़ के ख़त्म कर सकता हो, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल हुई वो इस तरह से थी कैराबिडी के बारे में। और चौथी फैमिली जो है वो है स्टेफाइलिनिडी। स्टेफाइलिनिडी फैमिली जो है उसके अंदर हम देखते हैं इन्हें रोव बीटल कहा जाता है। रोव वैसे वर्ड का मीनिंग तो ये होता है कि कोई पर्टिकुलर डेस्टिनेशन हमें पता ही ना हो, मंजिल पता ही ना हो, लेकिन चलते जाना। तो कहने का मतलब रोव बीटल्स भी इस तरह से कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा मूवमेंट दिखाते हों इस तरह से। तो कहने का मतलब ये हुआ इस तरह से इनको रोव बीटल कहा गया है और साथ में इसे चार्ली एंट भी कहा जाता है क्योंकि इनको देखने में ये एंट यानी चींटियों जैसे दिखाई देते हैं बीटल्स, तो इसे चार्ली एंट भी कहा गया है। और स्टेफाइलिनिडी फैमिली के अंदर हम देखते हैं हैव शॉर्ट इलाइट्रा, इलाइट्रा जो होते हैं वो शॉर्ट होते हैं, यानी जिन्हें विंग कवर्स कहते हैं वो शॉर्ट होते हैं। और हम देखते हैं पैड्रकस, पैड्रस फ्यूजिसेप्स, ये जो पैड्रस फ्यूजिसेप है ये पर्टिकुलर राइस लीफ हॉपर जो होता है उसके ऊपर प्रीडेशन कर सकता है, मतलब प्रीडेटर के रूप में उसके ऊपर देखा जाता है। तो इस तरह से दो और फैमिली के बारे में शॉर्ट में हमने बात करी, कैराबिडी और स्टेफाइलिनिडी के बारे में। ओके, तो एट लास्ट अब Hymenoptera की तीन फैमिली के बारे में शॉर्ट में बात कर लेते हैं, जो कि है वेस्पिडी, स्पेसिडी और हम देख रहे हैं फॉर्मिडी, है ना। तो वेस्पी वेस्पिडी जो फैमिली है नाम से समझ आ रहा है जिसमें वेस्प होंगे, है ना। तो वेस्प के अंदर हम देखें जिन्हें हम पेपर वेस्प, येलो वेस्प और साथ में हॉर्नेट, इस तरह के कॉमन नेम्स देते हैं, ठीक है। तो पेपर वेस्प, येलो वेस्प और साथ में हॉर्नेट, इस तरह से कॉमन नेम दिए जाते हैं। इसके अंदर डिस्टिंक्ट फीचर देखते हैं हम, have distinct U shaped posterior margin, U shaped posterior margin देखा जाता है इसके अंदर पीछे से, है ना। तो कहने का मतलब इस तरह से ये वेस्पिसिडी वेस्पिडी फैमिली के कुछ मेंबर्स हैं। और अगर हम बात करें स्पेसिडी की, तो इसके अंदर हम देखते हैं थ्रेड वेस्टेड वेस्प आते हैं। थ्रेड वेस्टेड आप समझ सकते हैं जिसकी कमर एकदम पतली थ्रेड जैसी है ना, धागे जैसी होती है, तो थ्रेड वेस्टेड वेस्प होते हैं इसके अंदर। और हम देखते हैं इन्हें सैंड वेस्प भी कहा जाता है, मिट्टी के अंदर देखते हैं हम इन्हें डिगर वेस्प, यानी जो खोदते भी हैं। क्यों खोदते हैं? तो to construct nest made up of mud, मतलब कीचड़ से अपना नेस्ट जो है वो बना लेते हैं, तो मिट्टी से बनाते हैं। तो इंपॉर्टेंट ध्यान रख सकते हैं आप, इन्हें सैंड वेस्प या डिगर वेस्प भी कहते हैं। अभी जो वेस्प हैं आप भी जानते हैं, ये बीज जो होती है हनी बीज, उनके ऊपर भी एक तरह से प्रीडेटर्स का काम करते हैं। साथ में हम देखते हैं जो वेस्प होते हैं बहुत अलग अलग तरह की फ्लाइज वगैरह जो भी हैं उनके ऊपर अपना प्रीडेशन दिखाते हैं, है ना। और हम देखें Formicidae family, Formicidae Formica आप जानते हैं एंट को कहते हैं। तो ये चींटियाँ हम देखते हैं प्रीडेटर ऑन एग्स इन, यहाँ इन होना चाहिए, इन इपोमिया बटाटास फील्ड, है ना, आइपोमिया बटाटास या जिसे हम कह सकते हैं स्वीट पोटैटो का जो फील्ड वगैरह है, वहाँ अगर किसी पेस्ट के पर्टिकुलर पेस्ट के एग्स वगैरह हैं या शुगर केन के फील्ड के अंदर कोई पेस्ट वगैरह के एग्स हैं तो उन एग्स को फीड कर सकती हैं ये एंट्स, या जिन्हें हम चींटियाँ कह रहे हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ Hymenoptera के अंदर भी वेस्प और एंट्स जो हैं वो क्या होते हैं, एक तरह से प्रीडेटर्स का काम करते हैं, जिनके बारे में इस तरह से हमने शॉर्ट में अभी बात करी। ओके, तो इस तरह से अब तक हमने तीन orders के बारे में अच्छे से बात करी, जो कि हैं Hymenoptera, Coleoptera और सबसे पहले जिसके बारे में बात करी थी वो है Hemiptera Order. ओके, तो ये था हमारा आज का वीडियो, और हमेशा की तरह इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जो कुछ भी एक्सप्लेन किया है उसकी एक पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया ये वीडियो एक तरह से पार्ट वन है, तो इस वीडियो का जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसके अंदर हम बाकी बचे हुए जो orders हैं उनके बारे में भी अच्छे से बात करेंगे। इस वीडियो का नेक्स्ट वीडियो और इस वीडियो से जो पहले का वीडियो था उन दोनों के ही लिंक इस वीडियो के एंड होने पर आपके सामने आ जाएंगे, आप उन पर क्लिक करके उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। साथ में मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप जनरल एग्रीकल्चर की नॉलेज और क्वेश्चन आंसर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं और आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो को अगर आप लाइक करेंगे तो इस चैनल के और भी जो वीडियोस हैं जो आपके लिए यूज़फुल हो सकते हैं तो यूट्यूब आपको वो वीडियोस रिकमेंड करेगा और इस चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिलेगा, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ, इसी तरह के वीडियोस के लिए जुड़े रहिएगा agricultural studies से।